संभाग के सबसे बड़े मेडिकल कॉलेज अस्पताल अंबिकापूर में COVID-19 संक्रमित मरीजों का उपचार किया जा रहा है मेडिकल कॉलेज अस्पताल में सर्गुजा संभाग के कोरिया सुरजपूर जस्पूर बलरामपूर सहित अन्य राज्यों से भी लोग बहतर इलाज के लिए पहुंचे है COVID के इस संक्रमन के दोर में कोरोना संक्रमित लोगों को जीवन दायनी प्राणवायू ऑक्सिजन की अत्यधिक जरूरत पड़ रही है सर्गुजा सहित संभाग में सुरजपूर जिले के नयनपूर में ऑक्सिजन की सप्लाई भी की जाती है मेटकल कॉलेज अस्पताल में ऑक्सिजन की कमी ना हो इसको लेकर छ तीस गण प्रादेश के स्वास्थ मंत्री टी एस्जी देव के द्वारा पूरा प्रयास किया जा रहा है जिसको देखते हुए स्वास्थ मंत्री ने 190 जंबो सिलेंडर की खेप मेडिकल कॉलेज अस्पताल भिजवाया है जिससे लोगों को ऑक्सिजन की कमी ना हो सके कॉंग्रेस कमिटी सरगुजा के जिला अध्यक्ष राकेश गुपता ने बताया कि 40 सिलेंडर मेडिकल कॉलेज पहुँच चुका है और कुछ ही देर में 160 जंबो सिलेंडर पहुँचने वाला है 190 सिलेंडर की खेप मेडिकल कॉलेज के प्रथम तल ICU और ऑक्सिजन बेड तयार हो चुके है साथ ही ग्राउंड फ्लोर पे नगर निगम के माध्यम से ICU वा ऑक्सिजन बेड की तयारी चल रही है इसके लिए स्वास्थ मंत्री टीए सिंदेव के द्वारा पूरी व्यवस्था की जा रही है 190 जंबो सिलेंडर के अलावा जीले में लगभग 200 के आसपास बफर स्टॉक में सिलेंडर भी रखा गया है साथ ही स्वास्थ मंत्री के प्रयासों से लिक्विड ऑक्सिजन प्लांट की भी स्विकृति मिल चुकी है अब सोंबार से 20 किलो लीटर का निर्मान कारे सुरू हो जाएगा मेडिकल कॉलेज में बढ़ते मरीजों की संख्या से अस्पताल में काफी लोड बढ़ गया है जिसको ध्यान में रखते हुए स्वास्थ मंत्री टी एस सिंदेव के द्वारा इलेक्ट्रानिक उपकर्णों से लेकर ऑक्सिजन सहित जरूरत की हर समानों को उपलब्ध कराया जा रहा है कुछ दिनों पूर्वी मेडिकल कॉलेज में 250 किलो वार्ट का जनेरेटर भी पहुँच चुका है तिसरे वेव की संभावनाय को लेकर निपटने के लिए स्वास्थ मंत्री पूरी तरह से जुटे हुए है मैं एक बात और बताना चाहूंगा कि यह 190 सिलेंडर जंबो सिलेंडर के अलावा हमारे पास जिले में लगबग 200 के आसपस बफर स्टाक में सिलेंडर अलक्स रखे हुए एक जानकारी आपके माध्यम से जिले को और देना चाहूंगा कि लिक्विड अक्सिजन प्लांट की भी श्विक्रती स्वास्थ मंत्री टीयस सिंग देव जी के प्रयासों से हो गई और सो मुआर से 20 किलो लीटर का निर्मार कारे भी चालू हो जाएगा निर्वाद रूप से आक्सिजन की व्यवस्ता रहे मेडिकल कालेज में इस कोरोना संक्रमार से लड़ने के लिए सारी व्यवस्ता है चल सकें करण हो या आक्सिजन टाइंक हो इनके तारतम में दिन पहले यहां पे एक 200 किलोवाट का केनोपी जनेटर भी पहुंच चुका है तो जैसी जरूरत के हिसाफ से लोड बीच में पड़ा और जो प्लानिंग देख रहे हैं और जो एक शंभानाएं और शंकाएं थर्ड वेव की हैं तो निरंतर उसके तरफ हमारे स्वास्तमंत अबतार मिलता जा रहा है मैं इसके लिए स्वास्तमंतरी टियसिंग देऊजी का हर्देश से अभार वेक्तर हुआ कि सरगुजावासी इस करोना महाकमारी के दोर में स्वास्त रहें और उन्हें बेहतर स्वास्तम्य दायम मिल सकें